दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में, दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़ी ख़़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटबट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताये कि आप बिहार की के जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे इसके साथ ही वीडियो के अंत में आप से एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बोक्स में बताना है जिसमें से किसी एक को बिहारी मीडिया की ओर से एक लखी प्रायज जितने का मौका मिलेगा साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नेचे कमेंट बोक्स में जरूर पूछे आज की सबसे पहले कबर दसवे पास के लिए ग्रामिन डाक सेवक की 468 भरतिया नहीं होगी कोई परिक्चा जिया बिहार और महाराष्ट पोस्टल सरकिल में ग्रामिन डाक सेवक की 468 पदों पर भरति निकाली गई है बिहार पोस्टल सरकिल में 1940 और महाराष्ट पोस्टल सरकिल में 248 दोनों ही सरकिल के लिए आवेदन की अंतिम्ति थी 26 मैं 2021 है इन पदों के लिए दसवी पास उमिद्वार आवेदन कर सकते हैं कोई लेखित परिच्छा नहीं होगी द्वारों का चैन मेरिट के अधार पर होगा मेरिट दसवी में प्राप्तां के अधार पर वनेगा अगर किसी अमिद्वार के पास हायर क्asta अलब स्वा आवेदन की अधार है तो ये कोई माइने नहीं रखेगा शिर्फ दसवी के मार्क선 ही चैन का अधार बनेगे ग्रामिन ड पोसमास्टर डाक सेवक पद वरे जाएंगे बिहार में लॉगडाउन के विकलप पर नितिश्क मंत्ळन सभी जीलों के S.P. और डियम से ले रहे हैं पिछे बिहार में लॉगडाउन लगाने के विकलप पर मुखमंत्रे नितिस कुमार एक वर फिर विचार कर रहे हैं मुख्यमंत्री कल डिप्टी सियम समित राज की तमाम आला अधिकारियों की मौज़ोदगी में वीडियो कॉनफरेंसिंग के जरिये जीलो से फीडवेक ले रहे थे सभी जीले के एसपी और डियम एक एक करके मुख्यमंत्री के साथ जुड़े रहे और जीलो की ग्राउंड रियलेटिक के बारे में जानकारी दे रहे थे मुख्यमंत्री नितिस कुमार ने इसके पहले सोमुआर को भी एक हाई लेवल की मीटिंग की थी कल भी मुख्यमंत्री कोरोना की इस्तिति को लेकर समिक्षा बेठक कर रहे थे इस बेठक में मिले फीड़बेक के बाद मुख्यमंत्री यह तय करेंगे कि आज बिहार में किस इस्तरा की सक्ति बरतनी की जर्रत है। बिहार के सविश सरकारे और नेजी अस्पतालों में कोवीड बेड की संक्या बढ़े गी नितीस कुमार का एलान। मुईक मंत्री नितिस कुमार ने राज में COVID-19 से सम्मंदिद इस्तियों की समिक्षा की इस उचिस्तरिय समिक्षा बेठक के दोरान मुईक मंत्री ने कई अहम निर्देश दिये कहा कि कोरोना संग्रमन के मामले प्रति दिन तेजी से बढ़ हैं विसे सेग्यों के अनुसार अभी और बढ़ने की आसंका है इसके मद्दे नजर आला अधिकारियों को निर्देश दिया की आजी आयमे सहित सवी सरकारी वा नेजी अस्पतालों में COVID-19 की सिंख्या बढ़ाई जाए दूसरी तरब बिहार में लोगडाउन को लेकर एंडिय में बड़ी तकरार अमांजी ने रखी ये बड़ी सरते जी हाँ एक तरब BJP और VIP जहराज में लोगडाउन लगाने के मांग कर रहे हैं वहीं गडबंदन में सामील पूर्व मिखमंत्री जीतरणा माजी और उनकी पार्टी ने लोगडाउन लगाने के लिए बड़ी सरते सामने रख दी है जीतरणा माजी ने कहा कि वो एक ही सरत पर लोगडाउन का समर्तन करेंगे अगर सबका बेजली पानी बिल, स्कुल कोलेज की फिस माप कर दी जाए, किराएदारों का किराया माप किया जाए बैंक लोन, EMI को भी माप कर दिया जाए माजी ने कहा कि किसी को सौक नहीं होता कि जान जोखिम में डाल कर बाहर जाए लेकिन रोटी और कर्च के कारण सब कुछ करना पड़ता है यहाँ बात एर कर्णिशनर में रहने वाले लोगों को समझ में नहीं आएगी पूर्निया में विकेंड लोगडाउन का दाइरा बढ़ा अब जिले में सनिवार वर रैवार को बंद रहेंगे बाजा पूर्निया जिले में कोविड संक्रमन के गंबेर इस्तिती को देखती वे जिला प्रसासन ने विकेंड लोगडाउन का दाइरा बढ़ा दिया है अब पूरे जिले में तीन हपते तक सनिवार वर रैवार को अवैसकता सिवाव को छोड़ कर सभी दुकाने बंद रहेगी इससे पहले केवल पूर्निया नगर निगम चेतर के लिए यह विवस्ता लागू की गई थी पूर्निया जिला अंतरगत कोविड-19 संक्रमन के मामले में बिर्धी की मद्धिनजा संक्रमन के मामले को नियंतृत करने एवाम बेतर स्वास्त सुविदा अपलब्द कराने है तू जिला अधिकारे राहूल कुमार ने धारा 144 के अधिन 15 मैं तक के लिए सवी समुदाई की जीवन वा स्वास्त की रक्षा की निमीत विकेंड लोडाउन का दाइरा बढ़ा दिया है बड़े कबर बिहार में अब 7 लाग टन गेहूं खरेदेगी सरकार सभी किसानों को मिला खरीद का निर्देश जिहां बिहार सरकार गेहूं की सरकारे खरीद का लच्च बढ़ाने जा रही है सरकार का नया लच्च 7 लाग टन गेहूं खरीदने का होगा पहले मात्र एक लाग खरीद का लच्च था अब तक यहाँ सबसे बड़ा लच्च होगा सकारिता सची वंदना पैसी ने समुवार को खरीद की समिक्छा की और अधिकारियों को संसोधित लच्च के अनुसार खरीद करने का निर्देश दिया है साथ ही कहा कि एक भी किसान क्राय केंदर से लोटना नहीं चाहिए जो भी ग्यहूं बेचना चाहे उससे खरीद की जाए नए लच्च के लिए राज सकारी बैंक के मैदम से जरूर पैसी की विवस्ता कर ली गई है पड़िकावर कोरोना काल में समावित बार से निवटनी की तयारी सुरू दियारा इलाके में होगी ड्रोन से निगरानी जी हाँ कोरोना के दोरान 2020 में भी बार गरस जीलो में अधिकारियों ने कोरोना गाइड लाइन के तहद बचाव अभिहान चलाया था लेकिन इस बार कोरोना की लहर पिछले से बहुत अधिक खतरनाक है ऐसे में आपता विभाग ने अभी से इसकी तयारी सुरू कर दी है सबी जीलों से रिपोर्ट मांगी गई है कि उनके इलाके में कहां कहां बार का खतरा अधिक रहता है और किस तरह से वहाँ लोगों तक कोरोना गायलाइन का पालन करते हुए रहत बचाव का काम किया जा सकता है इसको लेकर 15 माई से पहले सबी जीलादिकारी रिपोर्ट भेज दे ताकि बार गरस्त जीलों में बहतत तरिके से काम हो सके आपको बदा दे कि इस बार भी बार के दोरान बचाव काम में ड्रोन का उप्योग किया जाएगा बिहार में कोरोना का कहर जारे 24 घंटे में मिले 12604 नए संक्रमित जीया बिहार में मंगलवार को 12604 नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है पटना में सरवाधिक 18304 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं पटना सहिद 6 जीलो में 500 से अधिक नए संक्रमित मिले हैं और अंगाबाद में 622, बेगुसरा में 611, गया में 789, सारन में 543 और पश्चिमी चंपारन में 649 नए संक्रमित मिले हैं पिछले 24 घंटे में राज में एक लाग 328 सेंपल की कोरोना जाच की गई है बिहार में कल फिर 85 लोगों की मौत पटना और पश्चिमी चंपारन में मौत से हाहा कार बिहार में कोरोना संक्रमान लोगों पर कहर बन कर तूट रहा है मंगलवार को बिहार सरकार की ओर से जारित ताजा अकड़े के मुताबिक बिहार में पिछले 24 घंटे के बेतर 85 लोगों की मौत हो गई राजानी पटना पश्चिमी चंपारन दरबंगा गया मुंगेर नलंदा शुपोल भागलपूर मुझपर पूर्वी चंपारन और औरंगाबाद में मौत से कोहरा मचा हुआ है इन जिले में मौत से कोहरा मच गिया है बिहार सरकार ने हाई कोड को कहा ओक्सिजन की कमी नहीं नाराज कोड ने जम कर लगाई फटकार अब रोज होगी सुनवाई कोरोना से समसान में तबदिल होते जा रहे बिहार में ओक्सिजन की भारे कमी के बीज बिहार सरकार ने पटना हाइकोड में संसनिक खेज दावा कर दिया है राज सरकार ने हाइकोड को कहा कि बिहार में ऑक्सिजन की कोई कमी नहीं है नाराज हाइकोड ने बिहार सरकार को जम कर फटकार लगाई है पतना हाइकोड अब बिहार में कोरोना के इलाज और ऑक्सिजन की कमी को लेकर हर रोज सुनवाई करेगी हाइकोड ने एम्स के डाक्टरों की एक टीम को विश्यस अधिकार देते हुए बिहार के अस्पतालों में कोरोना के इलाज के दवावों की जाज करने को कहा है बड़ी खबर अब इंतिजार नहीं किसी भी कमपनी से आप ले सकेंगे LPG सिलिंडर जी हाँ अब सिलिंडर की डिलेवरी से जुड़ा एक नियम बदलने जा रहा है सरकार इसके तैयारी में जुटी है और उम्मीदे की जल्द ही नए सर्विस की गोशना सरकार कर सकती है आपको उसी से सिलिंडर मिल जाएगा यानि अगर आपकी एजनसी बीपी सी एल की है मगर आपके आसपास में इंडियन ओयल की एजनसी है तो आपको उसी से सिलिंडर मिल जाएगा बड़ी खबर मैं में 12 दिन बंद रहेंगे बैंक यहां देखिए पूरी होलिडे लिस्ट जी हाँ अपरेल मैंने को खतम होने में बस कोची दिन बाकी रह गए हैं मैं में बैंक कूल 12 दिन बंद रहने वाले हैं हलाकी अलगलग राज्जों में अलगलग बंदी हैं इनमें सब्ताइक बंदी और दूसरे सनिवार की बंदी सामिल आपको बताते की एक माई को लेबर डिपर कुछ इलाकों में बंदी है दो माई को रईवार है साथ माई को जमाद ओल विदा जमू कस्मिर के बैंक बंद रहेंगे आठ माई को दुसरा सनिवार है नो माई को रईवार है तेरा माई को एद की कुछ इलाकों में बंदी रहेगी 14 माई को भगवन, स्री प्रसुराम, जैनती पर बंदी रहेगी 16 माई को रहिवार है, 22 माई को चोथा सिनिवार, 23 माई को रहिवार, 26 माई को बुद्ध पूर्निमा और 30 माई को रहिवार है कोरोना वी स्पोर्ट के चलती सकती, बिहार के इस जिले में 4 दिनों के लिए लोगडाउन की घोसना जी हा, कोरोना की दूसरी लहर से उत्पन, त्रास्दी के बीच नवादा में 4 दिनों के पूर्ण लोगडाउन की घोसना कर दी गई है आगामी सुकरवार, सनिवार, रहिवार और समवार को जीले में पूरी तरह से लोगडाउन रहेगा इस दोरान सिर्फ बारत तरह की आवस्यक सेवाव से जोड़े दुकान, प्रतिष्टान और सेवाई संचालित होगी दुकानों और प्रतिष्टानों को खोलने के लिए समय का भी निर्दारन होगा इक अबर बिहार में कोरोना वैक्सिनेशन के तिसरे चरण के लिए 18 वर्स से उपर वालों का रेजिस्ट्रेशन जिया बिहार में 18 से 44 साल के लोगों को एक माई से सुरू हो रहे कोरोना टिका गरन अभ्यान को लेकर 28 अप्रेल से निबंदन के प्रक्रिया सुरू होगी राज स्वास्त समीति की कारिपालक निदेसक मनोज कुमार ने लाइन प्रेस कॉनफरेंस में इसके जानकारी दी है उन्होंने साब किया कि बिना पूर्व निबंदन के 18 से अधिक उम्र वाले कोरोना टिका नहीं ले सकेंगे उन्होंने कहा कि 18 से 44 सालों के व्यक्तियों के बीच स्रेनी बनाई जा सकती है राज सरकार इस पर विचार कर रही है इसको लेकर उचिस तरिया बेठक में विचार किया जाए और अंकी बड़ी खबर ग्रिया मंत्राले ने राज्यों से कहा जहाँ एक हथे तक पोजिटिविटी रेट 10% से ज़्यादा आए वहाँ 14 दिन की सकती पबंदिया जरूरी आदेश में कोरोना की बिगरते हालात को देखते हुए केंद्रे ग्रे मंत्राले ने राज के लिए गायलाइन जारे की है इसमें कहा गया कि अब राज सरकार को लोगों पर सक्तिक करनी होगी यह भी बताया गया कि कितने परतिसाद कोरोना केस आने पर कितनी कड़ाय करनी है केंद्रे ने राज से कहा कि इस्थानिय प्रसासन को ही तई करने दे कि वहाँ कंटेंडमेंट जोन बनाना है और कहां इस तक पाबंदिया लगाए आज के लिए आपका सवाल बताए के बिहार के प्रत्म राजिपाल का क्या नाम है इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं